हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel education plus job पर। ग्रुप डी का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, लगभग सभी जोन का आ गया है, जिन जोन का बाकी है आज के दिन में आपको 100% उनका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। ये जो पर्टिकुलर वीडियो आप लोगों की होने वाली है, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातों के बारे में अपन बात करने वाले हैं, जैसे कि रिजल्ट आने के बाद में किसके कितने नंबर बढ़े हैं। अभी तक का सबसे ज़्यादा बार कमेंट में पूछा गया सवाल है, हर एक बंदे का यही जवाब है। किसी का कहना है कि मेरा सिलेक्शन हो गया है लेकिन मेरे कितने नंबर बढ़े हैं इसका मुझे अंदाज़ा नहीं है, क्योंकि कट ऑफ से जो मेरे नंबर है वो कम थे। अब कितने बढ़कर मैं उस कट ऑफ से आगे चला गया हूँ, कितना आगे गया हूँ, ताकि मेरा फाइनल सिलेक्शन भी हो सकता है या नहीं हो सकता। पहला सवाल तो ये है। दूसरा सवाल ये है कि कितने कई बच्चों के ऐसे हैं कि मान लीजिए किसी के 62 नंबर है, मैं कमेंट आप लोगों को सभी के दिखाऊंगा अभी, और उसकी कट ऑफ जो है वो 58 के आसपास में गई है, 60 के आसपास में गई है, उसके बावजूद भी 62 नंबर होने, रो मार्क्स होने के बाद भी उनका नंबर नहीं आया है। तो ये किस प्रकार से हो सकता है, क्योंकि बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके कम नंबर होने के बावजूद भी वो कट ऑफ को जो है क्लियर कर रहे हैं। उसके बाद में कट ऑफ के बराबर या ज़्यादा नंबर लाने वाले, जैसे कि मैंने आप लोगों को बता दिया है, उनका लिस्ट में नाम नहीं है। तो क्या कारण है कि उनका लिस्ट में नाम नहीं आ रहा है? नॉर्मलाइजेशन में आप लोगों के मार्क्स बढ़े हैं, घटे हैं या बढ़े हैं, तमाम सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चैनल पर अगर पहली बार आ रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। एक चीज़ जो आप लोगों को देखने को मिलेगी कि किस जोन के बड़े हैं किसके घटे हैं, तो मैक्सिमम सभी जोन्स की जो है वो नंबर आप लोगों को बढ़े हुए देखने को मिले हैं। बहुत से ऐसे यूट्यूबर्स हैं जो आप लोगों को अभी बरगलाने का काम कर रहे हैं, अलग अलग मिसगाइड कर रहे हैं आप लोगों को, अलग अलग जानकारी देकर कि जो नॉर्मलाइजेशन किया गया है वो किसी फॉर्मूले के तहत नहीं किया गया है, सभी जोन्स को 16 RRC को मिलाकर एक साथ ही आप लोगों का नॉर्मलाइजेशन कर दिया गया है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। नॉर्मलाइजेशन करने से पहले रेलवे ने इस चीज़ को आप लोगों को साफ बता दिया था कि हम पहले नॉर्मलाइजेशन करने से हम पहले परसेंटाइल करेंगे। परसेंटाइल का मतलब ही आप लोगों को मैंने पूरा डिटेल में और भी अलग अलग यूट्यूब चैनल्स ने बता दिया था कि आप लोगों की जो शिफ्ट होगी ना, उस शिफ्ट पे ही सब कुछ डिपेंड करने वाला है। आपकी शिफ्ट के जो टॉपर्स होंगे उनका एवरेज मार्क्स देखा जाएगा और तमाम सारी जोन की आप लोगों की आपके पर्टिकुलर जोन की जितनी भी शिफ्ट हुई थी उन सभी शिफ्ट को बेस मानते हुए फिर नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। तो परसेंटाइल बेसिस सिर्फ आपकी शिफ्ट के आधार पर होगा कि आपकी शिफ्ट में कितने बच्चे प्रेजेंट थे, आपसे कम नंबर वाले कितने थे, आपके जितने नंबर आ रहे थे उतने कितने बच्चे थे, उन सभी को जोड़कर जो परसेंटाइल का फॉर्मूला था वो लागू किया गया है। तभी जो आप लोगों को कट ऑफ दिखाई जा रही है उसमें पहले परसेंटाइल मार्क्स बताए जा रहे हैं और उसके बाद में नॉर्मलाइज मार्क्स बताए जा रहे हैं। यानी पहले सभी को एक परसेंटाइल मार्क्स पे लेके जाया गया है, उसके बाद में ही आप लोगों का जो है वो नॉर्मलाइजेशन किया गया है। तो उसके अंदर आप लोग ये चीज़ नहीं कह सकते हैं। अब जैसे कि ये कह रहे हैं कि सर मेरा मार्क्स जो है वो 60.67 था, अगर मैं सही बोल रहा हूँ तो OBC से हूँ और कट ऑफ 61.88 गया है, लेकिन मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ है, एक भी नंबर नहीं बढ़ा है। इनका कहना इसी प्रकार का मैं कह रहा हूँ कि जो हाई कट ऑफ वाले जोन थे जिनकी मैक्सिमम हाई कट ऑफ ही जाती है बार बार, वहाँ अगर एवरेज आप लोग देखोगे, अब इस बच्चे की अगर आप लोग एवरेज देखोगे, उस पर्टिकुलर शिफ्ट का एवरेज देखोगे, वहाँ बैठने वाले स्टूडेंट का टॉपर्स के मार्क्स देखोगे ना, तो आप लोगों को इस 60 के आसपास से काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे। अभी मैं इनका नहीं कह रहा हूँ कि इनका नहीं हुआ है, एक बड़ा कारण और बताऊंगा। बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको अपने रोल नंबर जो है वो उस लिस्ट के अंदर नहीं मिल रहे हैं। हर बार की तरह यही होता है कि काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनके रोल नंबर मिसमैच हो जाते हैं, लेकिन जब आप लोगों का स्कोर कार्ड जारी किया जाएगा ना, जब आप लोगों का स्कोर कार्ड आएगा तो स्कोर कार्ड में आप लोगों को एक चीज़ नीचे दिखाई देगी कि पीईटी के लिए क्वालिफाई है या नहीं, यस और नो के अंदर उसके अंदर आएगा, तो आप लोग वहां जरूर देखिएगा, वहां आप लोगों को पूरी डिटेल दी गई होगी। काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो ये पूछ रहे हैं कि हम ये किस चीज़ प्रकार से देखें कि हमारे कितने नंबर बढ़े हैं या फिर हमारे घटे हैं, कितने हम कट ऑफ से ऊपर जा रहे हैं। तो तमाम सारी चीज़ें जो है आप लोगों को स्कोर कार्ड के माध्यम से ही पता चलेगी, उससे पहले आप लोगों को कोई भी जानकारी नहीं मिल सकती है। एक अंदाजा अपन लगा सकते हैं कि मैक्सिमम जो है आप लोगों को अभी तक जो कमेंट्स पढ़े हैं, मैंने बहुत से अपने चैनल पर भी पढ़े हैं और अलग अलग यूट्यूब जो बड़े चैनल है वहाँ पर भी बच्चों के कमेंट पढ़े हैं। तो कमेंट के ऊपर ही अगर अपन बात करें तो ये देखने को मिल रहा है कि अभी तक मैक्सिमम अगर मैं बात करूँ तो 9 से 10 नंबर तक बढ़े हुए देखे जा सकते हैं। मान लीजिए किसी के 51 नंबर थे और जो कट ऑफ है वो 58 के आसपास में गया है, है ना। तो इस बच्चे को ये नहीं, वो क्लियर है कट ऑफ के हिसाब से तो वो क्लियर है, लेकिन उसको इतना नहीं पता है कि क्या मेरे जो 7 नंबर बढ़े हैं जिसके कारण मैं कट ऑफ में आया हूँ या फिर इससे कितने मेरे नंबर ज़्यादा बढ़ रहे हैं। क्योंकि अगर उसको इतना पता चल जाता है कि मेरे 65 के आसपास में नंबर बन रहे हैं तो इतना तो फाइनल कट ऑफ भी नहीं जाएगा कि 58 से बढ़कर 65 तक चला जाए, तो वो अपने फिजिकल की जो तैयारी है वो अच्छे से कर सकता है। लेकिन एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, जो भी ये सोच रहा है कि मात्र मेरी तो कट ऑफ क्लियर हुई है, मैं फिजिकल करके क्या करूंगा, तो वो सबसे बड़ी गलती होगी उसकी। पहले दिन से जब से वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों को एक ही चीज़ बता रहा हूँ रेगुलरली कि आप लोगों को अपने फिजिकल की तैयारी 100% करनी होगी, क्योंकि ग्रुप डी के अंदर इस बार जो मौका आप लोगों को मिल रहा है वो शायद कभी भी नहीं मिलने वाला है। बहुत से ऐसे यूट्यूबर थे जो पहले से ये कह रहे थे कि 40-45 वालों का तो कहीं किसी प्रकार का कोई कॉम्पिटिशन ही नहीं है। मैंने हर वीडियो में आप लोगों को बताया, चाहे आप लोगों के नंबर कम ही आ रहे हैं, एक बार आप लोग रेलवे पर विश्वास करिए, अपने आप पर विश्वास करिए और थोड़े दिन भी सही आप लोग फिजिकल की तैयारी जो है वो करने जरूर जाइए, उसका रिजल्ट आप लोगों को मिलेगा ही मिलेगा। और वही चीज़ अब आप लोगों को देखने को मिल रही है कि जो कट ऑफ है वो काफ़ी लो गई है और जिनके बच्चों के कम नंबर थे अलग अलग जोन पर ये डिपेंड करेगा। जैसे कि पटना है तो पटना तो आप सभी को पता है कि एक हाई कट ऑफ जोन है, यहाँ का परसेंटाइल कुछ अलग तरीके से होता है। तो जब स्कोर कार्ड आएगा तब सारी चीज़ें आप लोगों के सामने देखने को मिलेगी। तो बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने अपने जो है वो अलग अलग चीज़ें बताई है, जैसे कि इनके 57.33 थे और जो कट ऑफ है वो 58.4 गया है, उसके बावजूद भी इन लोगों का सिलेक्शन नहीं हुआ है। ये कहाँ से थे? ये अहमदाबाद से थे, जबकि अहमदाबाद की जो कट ऑफ है वो एवरेज कट ऑफ गई है, ऐसा भी नहीं है कि हाई कट ऑफ इस बार गई है। उसके बाद मेरे 55 नंबर थे, रो मार्क्स यूआर कैटेगरी से हूँ, चेन्नई बोर्ड से होने के बावजूद भी इनके जो है वो, क्योंकि चेन्नई की जो है कट ऑफ 60 के आसपास में गई है, तो इनका 5 नंबर भी नहीं बढ़े हैं यूआर कैटेगरी की अपन बात करें तो। ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप लोगों को अलग अलग तरीके से देखने को मिलेगी, ठीक है ना। ये आप लोगों के सामने एक कमेंट आप लोगों को मैं दिखा दूं कि मैक्सिमम नंबर जो है वो बढ़ने का क्राइटेरिया किस प्रकार से रहा है। सर प्लीज रिप्लाई जरूर देना। भोपाल जोन से एक स्टूडेंट को रो मार्क्स 49 थे ओबीसी कैटेगरी से, जबकि कट ऑफ गया 58 से ऊपर, उसका सिलेक्शन हो गया है ना। शिफ्ट एक और ये जो कौन सी जो थर्ड शिफ्ट बताई है इन्होंने, उसके बाद में उसके 9 नंबर कम से कम बढ़े हैं, तो मेरे 46 थे एससी कैटेगरी से, तो मेरे कितने बढ़े, क्या उतने बढ़े, क्योंकि मेरा सेम डेट सेम शिफ्ट और बिलासपुर जोन था। प्लीज़ रिप्लाई करो। वो आप लोगों को पहले देखना होगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। सेम डेट और सेम शिफ्ट से नहीं डिपेंड करेगा, आप लोगों का जोन कौन सा था और आपके साथ में किस प्रकार के कैंडिडेट बैठे थे उसके ऊपर सारी चीज़ें डिपेंड करेगी। आप लोग का, आपका जोन बिलासपुर है और जिनका आप बता रहे हैं उनका जोन जो है वो भोपाल है, तो भोपाल वाले शिफ्ट के अंदर उस दिन कितने कैंडिडेट बैठे थे, किस प्रकार के कैंडिडेट बैठे थे, उस शिफ्ट का एवरेज भोपाल वाले दिन भोपाल वाले जोन के बच्चों का कितना था, आपका और भोपाल का जोन जो है वो दोनों का अलग अलग है, यहाँ बैठने वाले स्टूडेंट अलग अलग थे, क्योंकि बहुत से ऐसे यूट्यूबर है, जैसे कि मैं बार बार बता रहा हूँ कि जो ये बता रहे हैं कि 16 से 16 जो जोन है उन सभी को एक साथ में नॉर्मलाइज किया गया है, ऐसी नाइन जो बेवकूफ़ी है वो रेलवे कभी नहीं कर सकता। आप अपनी वीडियोस में इन चीज़ों को बता सकते हो, बल्कि ये बिल्कुल भी नहीं हुआ है ये चीज़ कि आपके सभी 16 जोनों की जो नॉर्मलाइजेशन है वो एक साथ कर दिया जाए। सभी का परसेंटेज अलग अलग किया गया है और उसके बाद में नॉर्मलाइजेशन आप लोगों का किया गया है। हालांकि नंबर बढ़ेंगे, आप इस चीज़ को मानने के लिए बिल्कुल तैयार रहिए कि 10 से 12 नंबर तो जो है वो अगर किसी की हार्ड शिफ्ट थी तो मैक्सिमम 10 से 12 नंबर तो नेचुरल सी बात है कि उस शिफ्ट के बढ़ाए जाएंगे अगर नॉर्मलाइजेशन को ही पूरी भर्ती प्रक्रिया में ला लिया गया है। तो ये सारे सवाल थे जिनके बारे में आज अपन बात करने वाले थे। अगली वीडियो में मैं अपने बारे में बताऊंगा कि मेरा जो सिलेक्शन है वो हुआ या नहीं हुआ है, कितने नंबर मेरे बन रहे हैं और आप लोगों के जो क्या स्कोर थे। अगर आप लोगों को कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर पूछ सकते हैं कमेंट करके। मैं आप लोगों के कमेंट का जवाब देने के लिए हमेशा तैयार रहता हूँ। आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।